नौकरी और रोजगार तो हम लोगों का मन तो है कि भाई इसको तो हम लोग 20 लाख तक पहुंचाएं।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar Anm 10709 भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम एएनएम 10709 भर्ती संबंधित आपके लिए महत्वपूर्ण अपडेट लेकर आए हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित सीएम नीतीश कुमार जी ने क्या कहा है, भर्ती को पारदर्शी तरीके से जो पूरा करने का लक्ष्य निर्धारित है, आखिरकार फैसला क्या होने वाला है। और सीएम नीतीश कुमार ने सबसे ये कहा कि सबके साथ न्याय होगा। तो दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी, क्योंकि हमारा प्रयास यही है कि हम लगातार आपके लिए महत्वपूर्ण से महत्वपूर्ण अपडेट लेकर आए। तो दोस्तों आप लोगों से केवल एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को अभी सब्सक्राइब करके वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, ताकि इसी तरह की जो लेटेस्ट अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम होगा कि बिहार में सीएम नीतीश कुमार की जो कैबिनेट की मीटिंग थी और जो अध्यक्षता की मीटिंग थी वो आखिरकार संपन्न हो चुकी है। मीटिंग में बहुत बड़ा फैसला लेते हुए बिहार में जितनी भी वैकेंसी है और जितनी भी वैकेंसी पेंडिंग चल रही है उसको जल्द से जल्द पारदर्शी तरीके से पूरा करने का लक्ष्य निर्धारित हो चुका है और जितनी भी वैकेंसियों का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है उनका जल्द से जल्द एग्जाम लेकर उन पर ज्वाइनिंग प्रक्रिया सभी छात्रों को देने का आदेश जारी हो चुका है। ऐसा सीएम नीतीश कुमार की मीटिंग की अध्यक्षता के बाद ये आदेश जारी हुआ है। तो दोस्तों बिहार में चाहे जितनी भी वैकेंसी हो, जिस वैकेंसी का नोटिफिकेशन हो चुका है और ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, ऐसे में अब बहुत जल्द बहुत बड़ा फैसला होने वाला है और सभी छात्रों को एग्जाम की डेट का निर्धारण कर दिया जाएगा। उसके बाद एएनएम छात्र लगातार अपनी अपनी counseling की मांग कर रहे हैं और यही चाह रहे हैं कि इस भर्ती में जो counseling का आधार शुरू में लागू किया गया था उसी आधार से इस भर्ती को पूरा किया जाए और इसमें counseling की प्रक्रिया पूरी की जाए। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि सीएम नीतीश कुमार की जो अध्यक्षता की मीटिंग हुई थी उस मीटिंग में जो छात्रों के द्वारा लगभग 2 से 3 हज़ार फॉर्म ज्ञापन दिया गया था, उस ज्ञापन में आयोग की टीम आपके ज्ञापन का निस्तारण कर रही थी और सीएम नीतीश कुमार की अध्यक्षता में आपके प्रश्नों को उठा रही थी। ऐसे में जो सीएम नीतीश कुमार जी ने साफ शब्दों में यही कहा है कि एएनएम 10709 भर्ती हो या जितनी भी भर्ती, हर भर्ती में छात्रों के साथ न्याय हो रहा है और हमारी सरकार का प्रयत्न यही है कि हम हर सर हम हर वर्ग के अभ्यर्थी और हर वर्ग के साथ न्याय करें। ऐसे में दोस्तों एक प्रकार से देखें जो सीएम नीतीश कुमार जी का साफ-साफ निर्देश है कि सब सभी छात्रों के साथ न्याय होगा। तो दोस्तों एक, एक प्रकार से देखा जाए कि एएनएम 10709 भर्ती के लिए जो महत्वपूर्ण अपडेट है, अर्थात अगर मंत्री जी ऐसा बोल सकते हैं कि सबके साथ न्याय होगा तो एएनएम 10709 भर्ती प्रक्रिया में भी आपको महत्वपूर्ण अपडेट देखने को आगे मिल सकती है। और साथ ही साथ सीएम नीतीश कुमार की अध्यक्षता में ये भी बड़ा फैसला लिया गया है कि चुनाव की प्रक्रिया आने वाली है, जो वैकेंसी चल रही है उसको जल्द से जल्द पूरा कर लिया जाए और सभी छात्रों को नियुक्ति पत्र का जो वितरण का कार्यक्रम है उसको घोषित कर दिया जाए। तो एक प्रकार से देखें कि जो बिहार सरकार है वो लगातार सभी वर्ग, हर छात्रों को आ, जो जितने भी वर्ग हैं सभी के साथ न्याय करने का प्रयत्न कर रही है। लेकिन अगर जो कैबिनेट की मीटिंग हुई थी उस मीटिंग में अगर एएनएम 10709 भर्ती से संबंधित अगर मंत्री जी ने ये बोल दिया होता कि एएनएम 10709 भर्ती प्रक्रिया को ही पुराने आधार से लागू किया जाएगा, तो ऐसा जो संविदा वाले छात्र हैं उनको काफ़ी खुशी मिलती। तो दोस्तों एक प्रकार से देखें कि जो वैकेंसी है उसको हर हाल में अब पूरा करना संभव है। इसके साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि बिहार में 5000 से ज़्यादा डॉक्टरों की भी बहाली होगी और जो आवेदन प्रक्रिया है इसको जल्द से जल्द नोटिफिकेशन के माध्यम से जारी कर दिया कर दिया जाएगा, जिसमें 1300 असिस्टेंट प्रोफेसर के साथ सह डॉक्टर कॉलेजों में बहाल होंगे। मतलब जो 1300 असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी निकाली जाएगी और ये पद जो निकाले जाएंगे वो सह डॉक्टरों जो कॉलेज में होंगे उनके साथ बहाली की प्रक्रिया लागू होगी। उसके बाद सामान्य अस्पतालों में जो लक्ष्य निर्धारित किया गया है वो 3800 पदों के लिए लक्ष्य निर्धारित किया गया है। अर्थात सामान्य अस्पतालों में 3800 डॉक्टरों की बहाली की जो प्रक्रिया है उसको बिहार सरकार के माध्यम से और लागू किया जाएगा और इसका जो नोटिफिकेशन है वो जल्द ही आपके सामने प्रस्तुत कर दिया जाएगा। ऐसा बिहार सरकार का लक्ष्य निर्धारित हो चुका है। उसके साथ ही साथ मरीजों को होगी सुविधा, स्वास्थ्य व्यवस्था भी अच्छी होगी, ऐसा बिहार सरकार का प्लान है। और बिहार सरकार यही चाह रही है कि हर वर्ग तक हमारी सुविधा पहुंच सके।
दोस्तों, इसके साथ ही साथ कैबिनेट मीटिंग में एक बहुत बड़ा फैसला राजस्व कर्मचारी के अभ्यर्थियों के लिए लिया गया है। यानी राजस्व कर्मचारी के जितने भी अभ्यर्थी अगर वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत बड़ी अपडेट है, क्योंकि ग्यारह हज़ार से ज़्यादा राजस्व कर्मचारी के में लिपिक पदों की बहाली होगी और युवाओं को रोजगार देने का जो लक्ष्य निर्धारित किया गया था वो पूरा होगा और इसका जो नोटिफिकेशन हो जल्द ही जारी किया जा सकता है और इसकी पदों की जो संख्या है वो काफ़ी ग्यारह हज़ार से ज़्यादा होने वाली है। इसके साथ ही साथ बिहार पुलिस में चौबीस हज़ार से ज़्यादा जो पद हैं उसको निर्धारित किए गए हैं और इसको भरने का जो लक्ष्य निर्धारित किया गया है वो अगले साल निर्धारित किया गया है और युवा व सिपाही के दरोगा बनने का जो सपना था उसको पूरा करने का लक्ष्य बिहार गवर्नमेंट के माध्यम से निर्धारित किया जा चुका है। तो दो, दोस्तों, जितने भी कैंडिडेट एएनएम दस हज़ार सात सौ नौ भर्ती प्रक्रिया में अपना अपना प्रदर्शन कर रहे हैं और लगातार counseling की मांग कर रहे हैं, ऐसे छात्रों को बिहार सरकार के द्वारा बस कुछ ही दिनों में महत्वपूर्ण अपडेट घोषित करके ये साफ निर्देश दे दिया जाएगा कि आखिरकार इस भर्ती को अब किस आधार पर पूरा किया जाएगा। आपका जो प्रदर्शन करने का निर्णय है वो क्या सही है या गलत, इसके विषय में भी आपको नोटिफिकेशन जारी होगा तो उसके अनुसार आपको संतुष्टि मिल जाएगी, क्योंकि लगातार संविदा वाले छात्र प्रदर्शन कर रहे थे और यही मांग कर रहे थे कि इस भर्ती में counseling प्रक्रिया ही लागू हो। अगर इस भर्ती को जो पूरा करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है वो चुनाव के पहले निर्धारित किया गया है, तो हो सकता है इसका जो नोटिफिकेशन है वो जल्द से जल्द जारी किया जाए और सभी छात्रों को नियुक्ति पत्र का जो वितरण का कार्यक्रम है वो जल्द से जल्द दे दिया जाए। ऐसे में दोस्तों, अगर एक प्रकार से देखें तो बिहार सरकार एक प्रकार से सभी अभ्यर्थियों के लिए गुड न्यूज दे सकती है। तो दोस्तों, ये थी महत्वपूर्ण जानकारी एएनएम दस हज़ार सात सौ नौ भर्ती संबंधित।